नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube के चैनल में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपनी Location को WhatsApp में शेयर कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, हम अपनी Location को WhatsApp में बहुत ही आराम से शेयर कर सकते हैं और ये कई बार हमारे लिए बहुत ही काम का साबित हो सकता है। दोस्तों मान लीजिए आपको किसी से मिलना हो या आपसे कोई मिलना चाहता हो तो आप अपनी Location को WhatsApp में शेयर करके उसको ये बता सकते हैं कि आप अभी कहाँ पर हैं और फिर वो उस जगह पर पहुंचकर आपसे मिल सकता है। खैर इस तरह के बहुत सारे यूज़ हो सकते हैं Location को शेयर करने के। तो चलिए दोस्तों जल्दी से जानते हैं कि हम WhatsApp में Location को कैसे शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों WhatsApp में Location को शेयर करने से पहले हमारे फ़ोन में कुछ सेटिंग्स होनी चाहिए। सेटिंग्स का मतलब हमारे में वो चीज़ ऑन होनी चाहिए, जैसे कि आपका मोबाइल डेटा ऑन होना चाहिए, यानी कि आपके मोबाइल में इंटरनेट चलना चाहिए। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपके फ़ोन में दोस्तों Location जो जीपीएस होता है वो ऑन होना चाहिए। तो दोस्तों मेक श्योर कि आप उसको ऑन रखें और अपनी सेटिंग में जाकर उसको ऑन कर दें, या फिर यहाँ से भी आप इसको ऑन कर सकते हैं, तभी आप WhatsApp में Location को शेयर कर पाएंगे। तो मेक श्योर कि आपके फ़ोन में ये दोनों ऑन हो। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि WhatsApp में हम Location को कैसे शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अब आप अपने WhatsApp में जाइए और WhatsApp ओपन होने के बाद आप यहाँ पर चैट्स में जाइए, जो हमारा चैट्स का टैब होता है इसमें हमें जाना है। उसके बाद जिस बंदे के साथ हमें Location शेयर करनी है उसके नाम पर क्लिक करना है, यानी कि उस पर क्लिक करके उसकी चैट के अंदर जाना है जहाँ से हम उससे चैटिंग करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं उसकी चैट में अंदर आ चुका हूँ। और दोस्तों यहाँ नीचे आप देखें, यहाँ पर जहाँ पर हम मैसेज को टाइप करते हैं इसके बगल में आपको यहाँ पर पिन, एक अटैचमेंट पिन का आइकन बना हुआ दिख रहा है, इस पर हमें क्लिक करना है। और जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। इसमें से आपको यहाँ पर ध्यान देना है, Location लिखा हुआ है तो हमें अपनी Location शेयर करनी है, तो हम यहाँ पर Location पर क्लिक कर देंगे। और जैसे ही आप यहाँ पर Location पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये हमारी Location का पता लगा रहा है कि हम कहाँ पर हैं और ये गूगल मैप पे ये अभी सर्च हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर ये अभी सर्च हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है और होता ही जा रहा है। तो इसको थोड़ा कंप्लीट होने देते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसने हमारी Location को फाइंड कर लिया है कि हम कहाँ पर हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम दो तरीके से अपनी Location को WhatsApp में शेयर कर सकते हैं। एक है Share Live Location, दूसरा है सेंड your current Location. तो सेंड your current Location में क्या होता है कि आप जैसे ही सेंड your current Location पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो करंट Location है वो सेंड हो जाएगी तुरंत की। और जो Share Live Location होता है, इसमें क्या होता है कि इसमें आप अपनी लोकेशन को 15 मिनट, 1 घंटे, यहाँ तक कि 8 घंटे के लिए भी किसी के साथ शेयर कर सकते हैं। और जब आप Live Location share करते हैं तो वो 15 मिनट, जैसे आपने 15 मिनट के लिए अगर उसके साथ शेयर किया है तो वो 15 मिनट तक आपको मैप में देख पाएगा कि आप कहाँ कहाँ जा रहे हैं और कहाँ पर हैं, यानी कि वो आपको ट्रैक कर पाएगा। तो सबसे पहले हम ये सेंड your location जानते हैं। इसमें क्या होगा, इसमें बस एक बार ही लोकेशन जाएगी, वो आपकी लोकेशन को जस्ट देख पाएगा, आपको ट्रैक नहीं कर पाएगा। तो देखिए मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ तो, और जैसे ही मैंने उस पर क्लिक किया तो हमारी तुरंत जो करंट लोकेशन है वो शेयर हो गई है। जो जिसके साथ हमने अपनी लोकेशन को शेयर किया है वो इस पर जाकर क्लिक करके वो हमारी करंट लोकेशन को एक बार देख सकता है, यानी कि वो हमारी करंट लोकेशन को केवल देख सकता है, हमें आगे ट्रैक नहीं कर पाएगा। जिस टाइम हम शेयर करेंगे बस वही वहीं की लोकेशन उसको सेंड होगी। ठीक है, तो इस तरह से ये हमारी तुरंत की अभी की लोकेशन शेयर हो चुकी है। दोस्तों अब यहाँ पर मैंने बात की दूसरे जो Live Location है उसको हम कैसे शेयर करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और Live Location का फ़ायदा ये है कि जिसके साथ आप शेयर करेंगे उसके साथ अगर आप 1 घंटे या 8 घंटे के लिए शेयर करते हैं, मान लीजिए आपने किसी के साथ 8 घंटे के लिए शेयर किया और आप देहरादून से दिल्ली जा रहे हैं, तो वो आपको पूरा ट्रैक देख, देख सकता है कि आप कहाँ पर हैं, कहाँ तक जा रहे हैं, किधर रुक रहे हैं, कहाँ पर मुड़ रहे हैं, है ना। तो चलिए इसको हम जान लेते हैं Share Live Location. तो Live Location को शेयर करके दिखाता हूँ। तो अभी मैंने इस पर क्लिक किया और दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक सेटिंग आई है कि आप 15 मिनट, 1 घंटे या 8 घंटे कितनी देर के लिए अपनी Live Location को शेयर करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर 1 घंटा सेलेक्ट करता हूँ। और दोस्तों यहाँ पर आप अब कमेंट भी किसी ऐड करके उसको सेंड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ हे I am here, और फिर आप उसको सेंड कर सकते हैं। इस बटन पर क्लिक कर दीजिए, फिर वो सेंड हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एक हमारी लोकेशन, करंट लोकेशन शेयर हुई और नीचे हमारी Live Location शेयर हुई। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है लाइव अंटिल 1721। अभी हमारा टाइम हुआ है 16:22, यानी कि 1 घंटे के लिए हमारी Live Location हमने अपने दोस्त के साथ शेयर कर दी। अब वो 1 घंटे तक हमें देख पाएगा कि हम कहाँ पर जा रहे हैं और पूरी तरह से ट्रैक कर पाएगा जब तक कि हम स्टॉप ना करें। तो दोस्तों मान लीजिए मैंने अभी 1 घंटे के लिए अपने दोस्त के साथ अपनी लोकेशन को शेयर की है, Live Location को, लेकिन मैं समझता हूँ कि अब मैं सोचता हूँ कि चलो भाई काम खत्म हो गया, मुझे स्टॉप कर देनी चाहिए। तो मैं यहाँ पर स्टॉप शेयरिंग के ऑप्शन पर क्लिक करके अपनी Live Location को शेयर करना बंद भी कर सकता हूँ। देखिए यहाँ पर एक पॉपअप आया इस तरह है, वो हमसे पूछ रहा है कि आप चाहते हैं स्टॉप करना, तो आप यहाँ पर सिर्फ स्टॉप पर क्लिक कर दीजिए। के बाद आपकी Live Location शेयरिंग बंद हो जाएगी और फिर वो आपको ट्रैक नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों ये था कि हम WhatsApp में किस तरह से Live Location और करंट लोकेशन को शेयर कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो कृपया हमारे विडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो इस तरह की और भी इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सबसे पहले आपको हमारी विडियो मिलते रहें। दोस्तों अगर आपका इस बारे में कोई सवाल हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ भी सकते हैं, या फिर अगर आपको कोई नई जानकारी चाहिए तो आप हमें विडियो की रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट विडियो में, तब तक के लिए।